नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में। बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। और जैसा कि आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा अपनी प्रारंभिक परीक्षा की जो दिनांक है उसे बढ़ा दी। साथ ही साथ अभी तक जो दिनांक बढ़ी नहीं थी तो मार्केट में आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं थे और कुछ थे भी, और आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मैम आपके तरफ से एक रिसोर्स का वीडियो बना दीजिए। सही बात भी है, क्योंकि वास्तव में यदि आपका मटेरियल, यदि आपका रिसोर्स, यदि आपके पढ़ने के स्रोत अच्छे नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं आप मेहनत तो करेंगे लेकिन वो मेहनत निरर्थक जाती है। आप पढ़ाई तो करते हैं लेकिन गलत डायरेक्शन में करते हैं तो वो आपकी जो पढ़ाई है या समय है वो बर्बाद होता है। तो किसी भी एग्जाम को अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हो तो मैं हमेशा नहीं, आप जितनी बार मिलेंगे मैं हर बार बोलूँगी कि सबसे पहले आपकी कमांड होना चाहिए उस सिलेबस पर, उस एग्जाम के सिलेबस पर। आप अगर यहाँ पर एमपीपीएससी हो या यूपीएससी हो या वनडे एग्जाम हो, एमपीएसआई हो, कोई भी एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हो, आपके पास में एक सिलेबस होना चाहिए। सिलेबस के साथ साथ आपके पास में लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर की बुकलेट होना चाहिए, है ना। आप 1990 से लेकर अभी तक के सबसे पहले अगर आप पीएससी की बुक लिस्ट या पीएससी की पढ़ाई भी चालू कर रहे हैं तो दो काम करिए, एक इसका सिलेबस का प्रिंट आउट अपने पास रखिए, दूसरा इस एग्जाम के जितने भी पुराने पेपर हैं उनको लेकर आइए। अब प्रश्न ये उठता है कि मैम सिलेबस तो चेंज हो गया है, पुराने पेपर में इसके अकॉर्डिंगली तो कुछ नहीं मिलेगा। बिल्कुल मिलेगा। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स ये ऐसे ट्रेडिशनल सब्जेक्ट होते हैं जो कभी चेंज नहीं होते, और एमपी का एग्जाम है तो मध्य प्रदेश कभी चेंज नहीं होता, कभी चेंज नहीं होता, बस सिलेबस को उधर उधर उथल पुथल करके रख देता है। बाकी संचार प्रौद्योगिकी है, ये कुछ नए टॉपिक हैं, आयोग को जोड़ दिया, कभी उसके जगह जनजाति वाले जो एक्ट हैं उनको हटा दिया, जोड़ दिया, तो ये कुछ एक दो यूनिट्स होती हैं जो इधर उधर होते रहती हैं, अदरवाइज ट्रेडिशनल सब्जेक्ट वैसे ही रहते हैं। तो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को आप उठाएं और देखें कि इन पोर्शन से जो अभी आपके सिलेबस में है, आयोग पहले कैसे क्वेश्चन पूछता था। क्या आयोग एनालिटिकल क्वेश्चन पूछता है, क्या आयोग ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछता है, आयोग का एग्जाम का पैटर्न कैसा है सब्जेक्ट पूछने का, तो वो चीज आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से पता चलेगी। दूसरी बात आपको ये भी पता चलेगी कि आयोग कौन से पोर्शन पर कितना प्रश्न पूछ रहा है, तो आप एक एनालिसिस कर पाएंगे। और एनालिसिस से जैसे साफ-साफ आपको दिखता है कि आयोग मध्य प्रदेश के जो प्रश्न है उनको ज्यादा पूछ रहा है। और पिछले कुछ सालों में सिलेबस चेंज नहीं भी हुआ था तो एमपी का जो हिस्ट्री वाला, जनजाति वाला, कला वाला, संस्कृति वाला, साहित्य वाला या कल्चर वाला जो पोर्शन है उसको ज्यादा वो हाईलाइट कर रहा था और इस बार उसने साफ साफ मेंशन कर दिया है। ये क्विकली मैंने बताया कि क्यों आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर और सिलेबस का एनालिसिस जरूरी है, क्योंकि कहानी इसी के बाद चालू होगी। अगर आप मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के पूरे सिलेबस को उठाएंगे तो आप इस सिलेबस में एक चीज पाएंगे कि लगभग जैसे यूनिट नंबर एक, थोड़ा सा कुछ बातचीत कर ली जाए, यूनिट नंबर एक आपकी हिस्ट्री की है, यूनिट नंबर दो आपकी एमपी की है, ठीक है, दो के बाद में अगर आप देखें तो यूनिट नंबर पांच जो है उसमें एमपी है, यूनिट नंबर छह पूरी एमपी की है, unit number आठ Madhya Pradesh current affair इसमें भी है, यूनिट नंबर दस पूरी पूरी एमपी की है। मतलब सबसे ज्यादा अगर वेटेज देखा जाए पूरे में तो एक चीज आपको मैं बता दूं वो एमपी का दिख रहा है। तो आप पूरे तरीके में पूरे पेपर में एनालिसिस करो, सबसे बड़ा पोर्शन आपका जो है वो एमपी का है। तो कोई भी एमपी की एक किताब, कौन कौन सी एमपी की किताब मार्केट में है या कौन कौन सी किताब आपकी अवेलेबल हो सकती है, तो मध्य प्रदेश में परीक्षा धाम अगर आप किताब है तो वर्तमान समय में बहुत डिटेल किताब तो नहीं है लेकिन टू द पॉइंट है, डायग्रामेटिक फॉर्मेट में इसको इन्होंने अपनाया है, तो आप इस किताब को ले सकते हैं और इससे पढ़ सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा यहाँ पर डायग्रामेटिक फॉर्म पसंद है, उसके अलावा ठीक है, अगर आप फैक्ट देखते हैं तो पुणेकर महावीर ट्रेडिशनल किताबें हैं, आज से नहीं पहले से चले आ रही हैं, सारे फैक्ट को कवर किया है, ठीक है। तीसरी किताब अगर आप देखें एमपी की तो महेश बर्णवाल, और इसके अलावा अगर जहां से भी आपने कोचिंग करी है तो आपको वहां के टीचर ने या आपके मेंटोर ने जो भी डायरेक्शन दिया है बेटा, तो उसके नोट्स का कॉम्बिनेशन आपको इसके साथ में बनाना है, पहली बात, ठीक है। ये सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनके लिए किताब है, क्योंकि वो टीचर मेहनत करके सारी किताबों का निचोड़ एमपी में आपको देता है। एमपी के साथ एक दिक्कत और होती है कि इसके फैक्ट हर जगह कुछ अलग-अलग होते हैं, एमपी में डेटा को लेकर कुछ कंफ्यूजन होता है, तो आपको कोई भी दो किताब रखनी है एमपी की, एक अकेली किताब नहीं, चाहे वो परीक्षा धाम हो, चाहे पुणेकर हो, चाहे महावीर हो, चाहे महेश बर्णवाल हो। महावीर की किताब अब बंद हो गई है, अपडेटेड नहीं है, तो आप इसको चाहे तो स्किप कर सकते हैं। तो कोई भी एक एमपी की किताब जिसमें संपूर्ण मध्य प्रदेश का सामान्य अध्ययन है, और इसके साथ अगर आप चाहें तो इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है जी। ये एमपी का कर लिया तो लगभग आपकी पांच से छह यूनिट कंप्लीट हो गई। दूसरा, अगर आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स को देखो तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स बोले तो पूरा जीएस वाला जो पोर्शन है, आधे से ज्यादा यूनिट जो है आपकी वो कवर कर लेती है आपकी लूसेंट। और लूसेंट को पढ़ने के साथ साथ जो टॉपिक आपने लूसेंट से पढ़ा, लूसेंट ऑब्जेक्टिव पढ़ लो, ठीक है, और इसके साथ थोड़ा सा करंट अफेयर पढ़ लो। बस ये तीन चीजें अगर आपने पढ़ ली तो आपके एग्जाम की तैयारी हो जाएगी। और इसके साथ लगा लो टेस्ट सीरीज, खत्म। मेंस वाला बच्चा जो बार बार पीएससी निकाल चुका है वो ये तीन ही चीजें पढ़ने वाला है। यूनिट नाइन थोड़ा बहुत है, ऊपर ऊपर देख लिया यदि आपको आ रही है तो ठीक है, बाकी यूनिट टेन सारी यूनिट इसमें कवर है। साइंस भी अगर आप देखोगे, पर्यावरण भी देखोगे तो सब लूसेंट में कवर है, और इसके साथ आपको एक अच्छी टेस्ट सीरीज लगा लो।
टेस्ट सीरीज में बाकी जो बचा कुचा है सब कवर हो जाएगा। इस टेस्ट सीरीज के लिए Ruchi Dharman Pathshala में रुद्राणी 1.1, रुद्राणी 1.2 एप्लीकेशन पे अवेलेबल है और हम फ्री ऑफ कॉस्ट 50 दिन का फुल टू मैराथन 3 राउंड जो है फ्री ऑफ कॉस्ट 9 से 10 लाइव क्लास लेते हैं रुद्राणी की। आप चाहें तो इसका भी लाभ ले सकते हैं। इतना सा फंडा है बस ये तो। लेकिन बात हुई कि मैडम अगर हमने पढ़ा हुआ है तो ये रिवीजन के तौर पर हो गया, हमको हर यूनिट की आप अलग-अलग सेपरेट सेपरेट बुक लिस्ट बताइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हर यूनिट की सेपरेट बुक लिस्ट। अगर आप इतना भी कर लेंगे तो आपने प्रीलिम्स के आधे से ज्यादा चीजों को कवर कर लिया, नहीं पूरी प्रीलिम्स की तैयारी हो गई है, ठीक है। लेकिन ये पढ़े वाले बच्चों के लिए है, जिन्होंने मेंस की तैयारी पहले करी हुई है वो लोग ऐसा ही पढ़ने वाले हैं, ये उन्हीं का फंडा है जी, और उनका प्रीलिम्स क्वालिफाई होगा भी। लेकिन हर यूनिट में एक कुछ स्पेशल तरीके से अगर आप पढ़ना चाहते हो तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, फॉर एग्जांपल जैसे यूनिट 1 है, ठीक है, एक एक करके डिटेल देखते हैं। यहाँ मेरे द्वारा आपको जो बुक लिस्ट है वो बताई गई है, आप मार्केट जाएं, इस बुक लिस्ट में जो भी बुक मैंने बताई है उनको देखें। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसकी लैंग्वेज आपको पसंद आ रही है, इसमें जो कंटेंट है वो आपको पसंद आ रहा है, तो आप इन बुक्स को प्रेफर कर सकते हैं। बाध्यकारी कुछ भी नहीं है, कुछ भी बाध्यकारी नहीं है, आप अपने स्वविवेक का प्रयोग करें। लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये बुक्स अच्छी हैं मार्केट में, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और सफलता मिलेगी। यूनिट 1 में अगर आप देखें भारत का इतिहास, वैसे तो लूसेंट से पूरा भारत का इतिहास आपका कवर हो जाएगा, लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको इन्होंने हाईलाइट किया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल संकल्पना विचार, प्राचीन भारतीय ज्ञान परंपरा, भारतवर्ष, वेद उपनिषद, आरण्यक, ब्राह्मण ग्रंथ, सददर्शन, स्मृतियां, ये ऑलरेडी लूसेंट में है, लेकिन ये हाईलाइट करा है, it shows कि ये कहीं ना कहीं इसके डीपली प्रश्न पूछेगा। और इस चीज के लिए एनसीईआरटी का निचोड़ है, ये बहुत कम लोगों को पता होता है, और पूरी एनसीईआरटी अगर आपको कोई पढ़ने बोलता है तो अभी इतना टाइम नहीं है। मैं आपको बता दूं एनसीईआरटी से बेस्ट कुछ नहीं होता है। लेकिन अब एनसीईआरटी का निचोड़ बहुत सारी बुकलेट में आ गया है, आपके मेंटोर भी, आपके टीचर भी अब आपके नोट्स में एनसीईआरटी दे देते हैं, तो कहीं ना कहीं एनसीईआरटी का जो बर्डन है इतनी मोटी बुक पढ़ने का वो कम हो जाता है। और सेम वैसे ही यहाँ पर ज्ञान करके एक बुक है संपूर्ण इतिहास की, जो एनसीईआरटी आधारित पुस्तक है, ठीक है, आप इसमें ये वाले पोर्शन को कवर कर सकते हो। बहुत ही अच्छी रंगीन पुस्तक है और उसके अंदर ये सारी बातें लिखी हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपको वो पोर्शन मिल जाएगा। तो लूसेंट के साथ यूनिट 1 का कॉम्बिनेशन इसके इसके साथ में बनाया जा सकता है केवल उस पोर्शन के लिए, तो आपका अच्छा खासा यहाँ पर लूसेंट आपकी कवर हो जाएगी, ठीक है, सॉरी यूनिट 1 हिस्ट्री आपकी कवर हो जाएगी। यूनिट 2 अगर आप बात करते हैं तो ये मध्य प्रदेश का इतिहास है। मध्य प्रदेश के इतिहास के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पुणेकर की एक बुक है सामान्य ज्ञान की, वो पूरा पूरा यहाँ पर दिया है। इसके साथ में एक क्विक रिवीजन बुकलेट भी मिलती है, वो आपको रिवीजन में हेल्प करेगी। और मध्य प्रदेश में महेश कुमार वर्णमाल में भी मध्य प्रदेश के इतिहास का डिटेल दिया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा पिक नहीं मिली है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश शासन की ही बुक आती है हिंदी ग्रंथ अकादमी।
ये स्पेशली मैं प्रेफर करवाऊंगी आपको काय के लिए, एमपी हिस्ट्री के लिए। हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो बुकलेट होती है ये मध्य प्रदेश सरकार की है। ये वाला पोर्शन हिंदी ग्रंथ अकेडमी से इसलिए करने बोल रही हूँ क्योंकि पूरा पोर्शन अगर आप हिंदी ग्रंथ अकेडमी से करेंगे, ये मध्य प्रदेश सरकार की बुकलेट होती है, तो मध्य प्रदेश सरकार ने इसको बहुत ज्यादा अपडेट नहीं किया है। लेकिन हिस्ट्री में एज सच बहुत ज्यादा अपडेशन की जरूरत नहीं होती है। कला संस्कृति में करंट अफेयर के कुछ पोर्शन को छोड़ दिया जाए, ठीक है, तो उसमें बहुत ज्यादा अपडेशन की जरूरत नहीं होती है, तो उसके लिए उस पोर्शन के लिए आप हिंदी ग्रंथ अकेडमी को प्रेफर कर सकते हैं जी, ठीक है। और इसके साथ में आप चाहें तो परीक्षा धाम मैंने बोला है वो भी समग्र है, आप इसको भी देख सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। लेकिन इससे बेस्ट है हिंदी ग्रंथ अकेडमी, पुणेकर, या फिर इसमें आप चीजों को देख सकते हैं। बाकी ये बुक भी बहुत अच्छी है, आप चाहें तो कोई भी एमपी की बुक में प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है मध्य प्रदेश की ही बुक है, मध्य प्रदेश शासन की बुक है, यहाँ से प्रश्न बैठ जाते हैं। तो ये बुक की मुझे पिक्चर नहीं मिल पाई है अभी फिलहाल, ठीक है, ये हिंदी ग्रंथ अकेडमी की बुक आप प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यूनिट नंबर तीन। यूनिट नंबर तीन में भारत का भूगोल दिया हुआ है। वैसे तो भारत का भूगोल, क्योंकि अब यहाँ पर वर्ल्ड ज्योग्राफी उन्होंने हटा दी है, लेकिन अभी भी इनडायरेक्टली वर्ल्ड ज्योग्राफी के पोर्शन जुड़े हुए हैं। अगर आप जलवायु पढ़ोगे, ठीक है, यूनिट थ्री में, या अगर कहीं पर भी जैसे जलवायु घटनाएं, अल्लीनो लालिनो, दक्षिणी दोलन, पश्चिमी विक्षोभ, जलवायु परिवर्तन के परिणाम, ये सब पढ़ते हो, तो इसके पहले आपको वर्ल्ड और यहाँ पर पृथ्वी की संरचना या पृथ्वी में जलधाराएं या फिर इन सब चीजों के बारे में जानकारी पता होनी चाहिए। तो उसके लिए आप पढ़ते भी हो, इसलिए मैं बोलूंगी समग्र रूप से अगर आप भारत का भूगोल पढ़ते हैं तो ये एनसीईआरटी पर आधारित ही एक बड़ी अच्छी बुक है, ठीक है, महेश कुमार बर्णवाल की, आप इसको प्रेफर कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर टाइम कम है तो मैं बोलूंगी गो थ्रू लूसेंट, आपका कवर हो जाएगा भारत का भूगोल। बस यहाँ पर आपको डायग्राम नहीं मिलेंगे क्योंकि मैपिंग, भूगोल जब भी होता है, चाहे मध्य प्रदेश का हो चाहे भारत का हो, मैप मैपिंग जो होती है बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। तो आप चाहें तो इसके लिए इंटरनेट का प्रयोग करके मध्य प्रदेश का और भारत का मैप वाला जो पोर्शन है उसको कवर कर सकते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो अगला है unit number five. Unit number five की अगर आप बात करें तो इसमें मध्य प्रदेश का भूगोल दिया हुआ है, जिसमें वन संपदा ये सब है। तो जो भी बुक मैंने मध्य प्रदेश के लिए बताई आप उसको प्रेफर कर सकते हो मध्य प्रदेश के लिए। जैसे मैंने बताया मध्य प्रदेश में महेश कुमार बर्णवाल, पुणेकर और परीक्षा धाम में से। अब मध्य प्रदेश के भूगोल के लिए मैं जरूर बोलूंगी कि आप परीक्षा धाम को प्रेफर करें। हिस्ट्री के लिए भले ही आप चाहें तो एक घड़ी इसको भूल सकते हैं, लेकिन हिस्ट्री भी बहुत अच्छी है, पूरी टॉपिक के लिए अच्छी है। लेकिन मध्य प्रदेश का भूगोल क्योंकि परीक्षा धाम में as compare to this and this बहुत शानदार तरीके से डायग्राम बनाए गए हैं। और इस बुक की एक और विशेषता अच्छी लगती है, आप इसको पढ़ते पढ़ते बोर नहीं होते क्योंकि इसमें कुछ मीम्स बनाए गए हैं। तो ये एक अलग बात है, लेकिन डायग्राम के फॉर्म में।
ये ज्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू दिस, ठीक है। तो आप ज्योग्राफी के लिए जरूर एमपी ज्योग्राफी के लिए इसको प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैडम इतनी सारी बुक लें क्या? नहीं, लेकिन कोई दो बुक जरूर लीजिएगा एमपी के लिए, ठीक है, क्योंकि एमपी के डेटा, एमपी के आंकड़ों को लेकर यहाँ पर कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी है। कोई भी बुक अपने आप में पूरी नहीं है, ये सच आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं जरूर बोलूं, ठीक है। तो दो बुक का प्रेफर करें, या अगर आपके पास में आपके टीचर के नोट्स हैं, अगर आपने कहीं से कोचिंग ली है, ठीक है, या आपने कहीं से नोट्स जुगाड़ कर लिए हैं, तो उसके साथ आप फिर परीक्षा धाम का या किसी एक का कॉम्बिनेशन कर सकते हैं, चाहे तो पुणेकर हो चाहे ये, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यूनिट नंबर फाइव भारत का भूगोल और उसके साथ में मध्य, सॉरी यूनिट नंबर फाइव भारत का और मध्य प्रदेश का संविधान। तो संविधान के लिए एम लक्ष्मीकांत से बेस्ट कोई बुक नहीं है, लेकिन वही बात कि प्रीलिम्स के लिए ज्यादा टाइम नहीं है और अब तो टाइम है, तो प्री प्लस मेंस पढ़ना है, याद रखना। तो आप इस बुक को प्रेफर करो और जो पॉलिटी में आपके प्री और मेंस में कॉमन टॉपिक है इसको इससे पढ़कर कवर कर लो, ठीक है। प्रमुख संविधान संशोधन हो गए या फिर जो बोलना चाहिए अनुच्छेद हो गए प्रमुख, ये यहाँ से पढ़ पढ़ के घोट डालो इससे, ठीक है। और इसके अलावा अगर ये नहीं है तो लूसेंट पॉलिटी से आपका अच्छा खासा प्रीलिम्स की तैयारी हो जाएगी, लेकिन मेंस की तैयारी यहाँ से नहीं हो पाएगी, तो आप इसके लिए ये प्रेफर कर सकते हैं क्योंकि ट्रेडिशनल सब्जेक्ट है, आप प्री प्लस मेंस पढ़ें इसको, ठीक है। और इसके साथ मध्य प्रदेश पॉलिटी के लिए पुणेकर प्रेफर करवाऊंगी, अपडेटेड है, ठीक है, या चाहे तो आप इसके लिए भी परीक्षा धाम यूज कर सकते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो भारत व मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था, एमपी इकोनॉमिक्स के लिए तो आप केवल और केवल लूसेंट को प्रेफर कर लीजिए। MP economics, Lucent, current affair के जो टॉपिक है एमपी या फिर आ, बोलना चाहिए मध्य प्रदेश के, ये केवल और केवल इंटरनेट से कवर होंगे। और साथ ही साथ Ruchi Dharman Pathshala के एप्लीकेशन Telegram चैनल पर हमने जो करंट अफेयर का डेटा है, जैसे उसमें बता दूं कौन कौन सा करंट अफेयर का डेटा है, जैसे मध्य प्रदेश में कृषि उद्योग, एमएसएमई, अधिसंरचना विकास हो गया, एक जिला एक उत्पाद हो गया, बौद्धिक संपदा हो गया, नवीन प्रवृत्ति हो गया, या करंट अफेयर के जो भी डेटा है, सतत विकास के लक्ष्यों में मध्य प्रदेश की प्रगति का जो डेटा है, ये सारी चीजें हमने कवर करवाया है। कहाँ कवर करवाया है तो Ruchi Dharman Pathshala के Telegram चैनल पर भी इससे संबंधित समय समय पर पीडीएफ अवेलेबल कराई जाती है और आगे भी कराई जाएगी। साथ ही साथ free of cost Rudrani series जो है ये नौ से दस हमने चलाई है, आप जाकर देखें उस रुद्राणी सीरीज में हमने पूरा करंट अफेयर यूनिट वाइज तीन बार इसमें कवर करवाया है इस यूनिट का, तो बहुत आपको हेल्प करेगी ये सीरीज। इसके अलावा यूनिट सिक्स के लिए निर्माण की भी बुक आई है, बहुत अच्छी खासी बुक है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर मुझे ये लगा कि एक यूनिट के लिए इतनी मोटी बुक, ठीक है, लेकिन ठीक है, अगर आपकी कैपेसिटी अच्छी है तो आप चाहें तो इतनी मोटी बुक को पढ़ सकते हैं, क्योंकि मार्केट में अभी ये बुक आई है। ठीक है, लेकिन इसके अलावा अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इसका इंटरनेट, भारत के इकोनॉमिक्स के लिए केवल लूसेंट और यहाँ से केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट को पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा एग्जामपीडिया जो है, एग्जामपीडिया या करंट अफेयर की जो मैगजीन्स मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में आई है, उन मैगजीन में एग्जामपीडिया ने भी इस चीज को कवर किया है, तो आप चाहें तो वहां से उसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, इस बुक में डेटा सारा है, समग्र है, बस बच्चे इस बुक को लेकर थोड़ा सा इसीलिए परेशान हो रहे हैं क्योंकि ये इतनी मोटी बुक है। ठीक है, तो अगर आपको बस इससे दिक्कत नहीं है तो ये बुक को आप प्रेफर कर सकते हैं, अच्छी बुक है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूंगी तो यूनिट नंबर सेवन विज्ञान पर्यावरण एवं स्वास्थ्य वाला पोर्शन, तो इसके लिए बड़ी ही पतली शानदार टू द पॉइंट बुक, इसके लिए तो मैं बोलूंगी यूनिट सेवन के लिए केवल अगर एक बुक परीक्षा धाम प्रेफर कर ली जाए, तारीफ काबिल है भैया ये बुक, तो आप इसको प्रेफर कर लीजिए। और इसके साथ कॉम्बिनेशन अगर आप केवल लूसेंट का बना लेंगे तो भी काम हो जाएगा, या आप अगर पृथक पृथक पढ़ना चाहते हो तो पर्यावरण के लिए एक पूर्वावलोकन आती है घटना चक्र की, पर्यावरण पारिस्थितिकी के लिए। खैर ये लूसेंट ने अब इसको कवर कर लिया है, तो आप अगर इसको कवर कर लोगे तो ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप इसको पढ़ना चाहो तो इससे कवर कर सकते हो। ठीक है, तो यूनिट सेवन के लिए ये सारी चीजें, या अगर आपको ये टुकड़ों में नहीं पढ़ना तो एक अकेली बुक से भी आपका काम हो सकता है यूनिट सेवन का। लेकिन विज्ञान वाला पोर्शन है, बहुत बड़ा पोर्शन है, तो आप विज्ञान को लूसेंट से कवर कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा पर्यावरण को इससे कवर कर सकते हैं। इसके अलावा और भी टॉपिक है, जैसे यूनिट सेवन में कुछ टॉपिक्स आते हैं, जैसे स्वास्थ्य आ गया, नीति आ गया, कार्यक्रम आ गए यहाँ पर, तो ये करंट अफेयर से ही कवर होंगे। तो इसके लिए मैं आपको बोलूंगी कि करंट अफेयर का जो डेटा है वो कवर करें। तो परीक्षा धाम ने वास्तव में सब कुछ कवर करके इसको दे दिया है, तो आप चाहें तो उसको प्रेफर कर सकते हैं। अलग अलग में ये प्रेफर करेंगे तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाए। ठीक है, यूनिट एट के लिए अगर हम बात करें राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और मध्य प्रदेश के करंट अफेयर के लिए, तो मध्य प्रदेश के करंट अफेयर के लिए अगर आप देखें तो तथ्यबाण और एग्जामपीडिया करके दो बुक आती हैं। यहाँ पर ये तो पेपर टाइप का आता है, लेकिन ये पेपर और एग्जामपीडिया की जो बुक है वो बहुत अच्छी है, आप इसको प्रेफर कर सकते हैं जी। और इसी बुक की मैं बात कर रही थी कि इस बुक में इन्होंने करंट अफेयर की भी जो चीजें हैं जो यूनिट सिक्स की हैं वो उन्होंने कवर करी है। साथ ही साथ भारत के करंट अफेयर के लिए भी एग्जामपीडिया बहुत शानदार है, क्योंकि पिछले बार भारत के करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चंस आए थे, मध्य प्रदेश की तुलना में भारत का करंट अफेयर ज्यादा पूछ लिया गया था, राष्ट्रीय करंट अफेयर पूरे के पूरे प्रश्न इससे बैठ गए थे, ऐसा दावा है। ठीक है, तो ये प्रश्न अच्छी खासी बुक ने कवर किया है। इसके अलावा तथ्यबाण, इसके अलावा अगर आप मंथली मैगजीन पढ़ते हैं तो घटना चक्र से तो बेटर कुछ भी नहीं है मध्य प्रदेश के लिए स्पेशल। या अगर आप और भी बड़ी मैगजीन पढ़ते हैं तो प्रतियोगिता दर्पण, लेकिन अभी टाइम नहीं है, बारह महीने की वो नहीं पढ़ पाते हैं, तो अगर आप वार्षिकांक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय चाहते हैं तो इस पीढ़ी को पढ़ सकते हैं। लेकिन इस पीढ़ी में ये होता है कि डिटेल नहीं होता, फैक्ट ज्यादा होते हैं तो पढ़ते नहीं बनता है।
ठीक है, लेकिन बहुत शानदार बुक है। यहाँ पर एग्जामपीडिया वाली जो बुक है वो इससे ज्यादा बेटर तरीके से उसको कवर कर लेती है, क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत डायग्राम डिटेल होता है तो वो पढ़ने में थोड़ी आसान हो जाती है। अदरवाइज स्पीडी तो, स्पीडी तो जो है निचोड़ है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय करंट का, एक ही जगह सारी चीज अवेलेबल है, आप इसको पढ़ सकते हो। यदि आप डेली न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ रहे हो, ठीक है, डेली करंट अफेयर से अपने आप को अपडेट रखते हो, तो इससे बेटर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो कंक्रीट मटेरियल है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यूनिट नाइन संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी की, तो इस बार यूनिट नाइन में एक शब्द दिया हुआ है पहली ही लाइन में, कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान। कंप्यूटर का आधारभूत ज्ञान स्पष्ट दिया है, जो कि पहले भी दिया था, तो याद रखना इस बार कंप्यूटर से भी प्रश्न बेसिक बैठेंगे और उसके लिए परीक्षा मंथन अच्छी बुकलेट है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और अगर ये नहीं पर्टिकुलर सबके लिए नहीं, तो यूनिट नाइन के लिए पृथक से संजय गुप्ता सर के निर्माण की जो बुक है आप इसको प्रेफर कर सकते हैं, अच्छी बुक है। अदरवाइज आप परीक्षा मंथन को प्रयोग में लाएं इसके लिए। बाकी करंट अफेयर से इस चीजों को आपको अपडेट करना पड़ेगा, रोबोटिक्स से रिलेटेड, सुपर कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ फैक्ट हो गए, या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड कुछ फैक्ट हो गए, तो ये करंट अफेयर कवर करेगा, जो इन्होंने कवर करा भी है। अदरवाइज आपको जो है यहाँ पर करंट अफेयर के लिए जो भी मैगजीन है उसमें इन चीजों को ध्यान से पढ़ना होगा। अंतिम आता है unit number ten. Unit number ten वास्तव में ये कुछ अलग नहीं है, अलग से नहीं जुड़ा है, लेकिन आप परेशान हो रहे हैं इसलिए यहाँ पर बुक्स भी इसकी अवेलेबल करवा दी गई है, क्योंकि अलग से जनजाति वाला पोर्शन जुड़ा है। अगर आप बहुत ध्यान से देखें तो यूनिट टेन और यूनिट वन जो है वो कहीं ना कहीं इंटरलिंक्ड है। सॉरी, यूनिट टू और यूनिट टेन, यूनिट वन नहीं, यूनिट टू में मध्य प्रदेश का जो कला संस्कृति इतिहास है, साहित्य है, वहां पर भी जनजाति, उसकी बोलियां, प्रमुख जनजाति व्यक्तित्व है, ठीक है, और जनजाति से रिलेटेड कई चीजें हैं। और इसके साथ कॉम्बिनेशन अगर आप यूनिट नंबर टेन का बना लेते हैं तो यूनिट टू और टेन को एक साथ अगर आप पढ़ेंगे या देखेंगे तो मुझे लगता है कि ये एमपी के जो ट्रेडिशनल बुक है उनसे ही कवर हो जाता है। लेकिन इसके अलावा अगर आप कुछ बुक चाहते हैं तो अभी ये बुक तो मार्केट में अवेलेबल है, जनजाति वाला, मध्य प्रदेश की जनजाति वाला, और जब तक आप ये वीडियो देखेंगे तब तक बहुत शानदार एक बुक है मध्य प्रदेश की जनजाति, जो अभी सिलेक्शन तक और संदीप सिसोदिया जी द्वारा तैयार की गई है, ठीक है। तो इस बुक में अगर आप देखें तो इन्होंने सारे जो आयाम है उसको कवर करने की कोशिश करी है। बहुत शानदार बुक जो है ये हो सकती है साबित, क्योंकि इन्होंने पहले ही इसका रिव्यू भेज दिया है कि हमने इस चीज को ऐसे ऐसे कवर किया है। मैंने पर्सनली ये बुक देखी तो मुझे शानदार लगी ये बुक, मुझे लगता है कि ये आपके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी हो सकती है। और मार्केट में ऑलरेडी संजय गुप्ता सर की दर्पण की मध्य प्रदेश की जनजाति यूनिट टेन के लिए ये ऑलरेडी अवेलेबल है, एकमात्र बुक थी अभी ये अवेलेबल, लेकिन दूसरी बुक जो है बहुत शानदार तरीके से तैयार की गई है सिलेक्शन तक टीम के द्वारा, जो यहाँ पर डायग्रामेटिक वे में एरर फ्री या फिर बोलना चाहिए कि आ, बहुत एनालिसिस करके करंट अफेयर से जोड़कर सारे तथ्यों को इन्होंने कवर करने की कोशिश करी है। तो आप चाहें तो इस बुक को प्रेफर कर सकते हैं यूनिट टेन के लिए जी, ठीक है। इसके अलावा आपने अगर वन से लेकर यूनिट टेन तक पढ़ लिया, लेकिन अगर आपने एमसीक्यूज नहीं लगाए तो आपकी तैयारी धरी की धरी रह जाएगी। एमसीक्यूज लगाने के लिए यदि आप चाह रहे हैं, आप लूसेंट लवर है, लूसेंट पढ़ पढ़ को पढ़ना आपको जीएस में प्रेफर करा है, जो आधे से ज्यादा बच्चे प्रेफर करते हैं, कई लोग ऐसे हैं जो लूसेंट नहीं भी पढ़ते हैं, पूरा डिटेल पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन ज्यादातर लोग लूसेंट पढ़ते हैं। तो लूसेंट के एक एक टॉपिक को पढ़ने के बाद में बेटा लूसेंट ऑब्जेक्टिव लगाते जाओ। तो डिस्क्रिप्शन आपको लूसेंट में मिला और लूसेंट ऑब्जेक्टिव से आपके यहाँ पर क्या हुए, एग्जाम की तैयारी होगी, ठीक है। अगर आपने लूसेंट ऑब्जेक्टिव नहीं लगाना है तो परीक्षा सॉरी घटना चक्र का पूर्वावलोकन आता है यूनिट वाइज, ठीक है, और subject wise, sorry unit wise नहीं, सब्जेक्ट वाइज घटना चक्र का पूर्वावलोकन आता है। तो आप चाहें तो इसको लेकर आ सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा डरावनी इसलिए लगती है क्योंकि ये इतनी मोटी मोटी है, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से जानते हैं या पढ़ना जानते हैं तो इससे अच्छी बुक कुछ नहीं हो सकती। तो आप चाहें तो इसको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में लगा सकते हैं। तीसरा यहाँ पर अरिहंत, अभी अरिहंत का सबसे अपडेटेड 2024 में इन्होंने भी यहाँ पर सेम घटना चक्र के जैसा जो है एक अलग अलग सब्जेक्ट वाइज, जैसे सामान्य विज्ञान का हो गया, हिस्ट्री का हो गया, ज्योग्राफी का हो गया, पॉलिटी का हो गया, सेम ऐसी ही चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज 2023 से या बोल सकते हो 2024 से 1990 तक के जितने भी पीसीएस या जितने भी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, इनका संकलन शामिल किया है। तो इसकी एक और विशेषता अच्छी लगी कि इन्होंने यहाँ पर शॉर्ट नोट्स फॉर्म में भी चीजों को कवर किया है, तो आप चाहें तो इसे भी प्रेफर कर सकते हैं। तो आप जाएं, तीनों को देखें और उसके बाद देखें कि किस चीज में आपको ज्यादा अच्छे से ऑब्जेक्टिव समझ में आ रहा है, ठीक है। अगर आप इन सबके ऑब्जेक्टिव नहीं लगाना चाहते तो एक ही जगह Ruchi Dharman Pathshala की टेस्ट सीरीज में हमने आपको यूनिट वन से लेकर यूनिट टेन एफएलटीज सेक्शन वाइज चार चार पांच पांच बार लगभग दस से पंद्रह हजार फैक्ट का संकलन एक ही जगह यहाँ पर प्रोवाइड करा है Ruchi Dharman Pathshala के एप्लीकेशन से। अगर आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं तो रुद्राणी 1.1 अगर आप ज्वाइन करते हैं तो ये सिविल सर्विसेज की तैयारी करवाएगी आपको, और अगर रुद्राणी 1.2 आप ज्वाइन करते हैं तो ये सिविल प्लस फॉरेस्ट सर्विसेज की तैयारी करवाने के लिए तैयार की गई।
इसमें हमने गुणवत्ता के साथ प्रश्नों के लेवल को वैसा ही रखा है जैसा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का रिक्वायरमेंट है। अगर आप देखेंगे कि कैसे प्रश्नों को शामिल किया है तो 9 से 10 रुद्राणी सीरीज जो है Ruchi Dharman Pathshala के एप्लीकेशन पे फ्री ऑफ कॉस्ट रोज होती है, 50 दिन की या 50 दिन का ये पूरा एक पैकेज है, ठीक है। तो आप उसको जाकर इसको देख सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं और अपनी तैयारी में चार चांद लगा सकते हैं। चूंकि हम यहाँ पर जो तैयारी कर रहे हैं उसमें प्री प्लस मेंस कर रहे हैं, हम प्रीलिम्स की तैयारी ऐसे कर रहे हैं कि अभी से आपके जो टू मार्कर हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, पर्यावरण आदि के, वो ऑलरेडी तैयार हो जाए, ऐसा लक्ष्य, और आपको भी तैयारी ऐसी ही करनी चाहिए। तो ये मेरे द्वारा यूनिट वन से लेकर यूनिट टेन तक प्रीलिम्स की बुक लिस्ट जो आपके द्वारा मोस्ट डिमांडेबल थी, ये मैंने बताया, क्योंकि मार्केट में अभी तक कोई बुक ऐसी अवेलेबल नहीं थी, अब अवेलेबल हो गई है, उसके अकॉर्डिंगली हमने बताया। इसके अलावा Ruchi Dharman Pathshala भी आपके लिए प्रयास कर रहा है, जितने भी नए टॉपिक जुड़े हुए हैं उन टॉपिक्स को लाने के लिए, और मेंस के लिए तो Ruchi Dharman Pathshala में paper number five, paper number six और फोर्थ पेपर और बाकी जो भी और भी प्रोग्राम्स है उसकी सभी की जानकारी आपको Ruchi Dharman Pathshala के YouTube channel, Telegram channel, Instagram से मिल सकती है। इसके अलावा अगर आपको किसी भी प्रकार की और आ, समस्या है, पढ़ाई से रिलेटेड डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या आप मेंस की बुक लिस्ट चाहते हैं या कहीं आपको कोई डायरेक्शन की कमी लग रही है तो ये चीज आप सभी पूछ सकते हैं। तो ये एक मेरे द्वारा बताई गई बुक लिस्ट था, आप चाहें तो इसे प्रेफर करके अपनी सफलता को एक नई दिशा दे सकते हैं। एक चीज और बोलना चाहूंगी कि सारी बुक्स को खरीदने से पहले मैं हर बार बोलती हूँ, क्योंकि किसी बुक में कुछ थोड़ी बहुत कमी रहती है, किसी बुक में कुछ ज्यादा अच्छाइयां रहती हैं, ठीक है। कोई फैक्ट पसंद करता है, कोई कलरफुल बुक पसंद करता है, कोई डायग्रामेटिक फॉर्म में पढ़ना पसंद करता है। इस प्रकार सबकी अलग-अलग एक अपनी पढ़ने की और बोलना चाहिए बुक की इंटरेस्ट होती है, है ना, तो या बुक का इंटरेस्ट होता है। तो आप जाएं बुक स्टोर पर और उस बुक को देखें जो मैंने बताया है, विवेक अपना लगाएं उसमें कि यार इसमें डायग्राम अच्छा लग रहा है, इसमें ये है, ये है, या जो पूर्व के प्रश्न पत्र के अनुरूप डिजाइन की गई है, आप उस बुक को प्रेफर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक और नए रोचक तथ्य के साथ में।